योर अनर, मैं इंस्पेक्टर वाग ले, इस केस की चानविन मैं कर रहा हूँ, अदालत से इस केस के बारे में कुछ कहने की इजाज़त चाहता हूँ इजाज़त है, तैंक यू सर योर अनर, इंसाफ के इस मंदिर में आपको न्याय करते हुए कई साल हुए होंगे और इन सालों में आपके सामने रेप और मर्डर्स के अंगिनत केसेस भी आये होंगे क्या उन अंगिनत केसों में आपके सामने कोई ऐसा केस आया है जहां कटल और बलातकार करने वाले ने, जिसके उपर बलातकार किया है, उसे खुद अस्पताल पहुँचाया हूँ इंस्पेक्टर वागले मुझसे सवाल करने की बजाए आप इस केस में रोशी जानी वही कोशिश कर रहा हूं सर अदालत सरकारी वकिल की जिन दलीलों को मद्दे नज़र रखते हुए इन लड़कों की जमानत नामंदूर कर रही है मैं उनी दलीलों के बारे में कुछ कहने के इजाज़त चाहूंगा इजाज़त है सरकारी वकिल का कहना ये है कि आनिता चोधरी की लाश के पास संजे चौहन का पर्स मिला हो सकता है बेहोश रादा टंडल को उठाते वक्त वो पर्स वहां गिर गया हो अब इनका कहना ये है के रादा टंडल ले इन लड़कों के खिलाब बयान दिया है ये भी तो हो सकता है कि वो बयान उसे किसे के दवाव में आ कर दिया हो जिस डॉक्टर ने बलात कार की रिपोर्ट बनाई हो भी खरीदा गया हो आपकी इन दलीलों से अदालत अपना फैसला नहीं बदल सकती ये फैसला आप लबर दस्वीन पर लाद रहे हो इंस्पेक्टर वाग ले अगर मैं चाहूं तो अदालत की तोहीन के जुर्म में मैं तुम्हें अभी टर्मिनेट कर सकता हूँ कोई परवा नहीं है मुझे इस बात की मेरा तो विश्वास उठ गया इस कानून से कौन सा कानून कैसा कानून ये कानून तो चन मुझरिमों की रखेल बन बैठा है इसलिए लोग आदालत का दर्वादा खटकटाने के बजाए बुंदों की चावखट चुमते हैं अगर जिन्दगी में किसी से दिश्वत ना लिए हो तो ही मुझे आहत लगाना इने गिने भुकड लोगों की वज़े से आदालत शत्रंच की विसाथ बन गई है जहां कोई भी आकर कानून से खेल सकता है लेकिन इन खिलाडियों को अगर मैंने सच्चा कानून नहीं सिकाए तो मेरा नाम भी श्वाजी रावाग लेना